नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम अपने इस वीडियो में यूपी मेट्रो रेल के द्वारा 2021 में जो नई रिक्रूटमेंट लाई गई है उसके बारे में सभी जानकारियां देंगे। दोस्तों, देश के कई शहरों में मेट्रो सेवा, मेट्रो सर्विस के शुरू हो जाने से रोज़गार के मौके बढ़ गए हैं और sarkari Naukri करने के इच्छुक लोगों के लिए उत्तर प्रदेश मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने भर्तियों की घोषणा की है। दोस्तों, Uttar Pradesh metro rail corporation U P M R C के द्वारा ऑनलाइन आवेदन को निमंत्रित किया गया है। ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है आज से। तो इसमें बहुत सारे पोस्टों के लिए भर्तियों की घोषणा की गई है। दोस्तों, चलिए हम अपने इस वीडियो में इसी के बारे में विस्तार से चर्चा करते हैं। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि यूपी में आगरा कानपुर जो मेट्रो है उसके लिए वैकेंसी निकाली गई है। आगरा कानपुर शहर में जो विस्तार किया जा रहा है मेट्रो का, उसके लिए भर्ती निकाली गई है ट्वेंटी ट्वेंटी वन में। दोस्तों, इसमें कुल टोटल दो सौ बानवे लोगों के लिए पोस्ट निकाला गया है और इसके लिए जो आगे डिटेल है ये हम आपको बताते हैं। तो सबसे पहले इम्पोर्टेंट डेट्स, जो आवेदन पत्र भरना शुरू हो गया है वो है आज से आवेदन पत्र भरना शुरू हो गया है, ग्यारह मार्च दो हज़ार इक्कीस से शुरू हो गया ये। और जो इसका लास्ट डेट है वो है दो अप्रैल दो हज़ार इक्कीस, दो अप्रैल इसका लास्ट डेट है। और फीस पेमेंट करने का जो लास्ट डेट है वो भी है दो अप्रैल दो हज़ार इक्कीस। और जो आपका एग्ज़ाम डेट है ये है सत्रह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस, सत्रह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस इसका एग्ज़ाम डेट है। और जो आपका एडमिट कार्ड जो अवेलेबल हो जाएगा वो होगा दस अप्रैल को आपका एडमिट कार्ड अवेलेबल हो जाएगा। दोस्तों, ये भर्ती बहुत ही अच्छे डेट पे निकाली गई है, इसमें बहुत जल्दी जल्दी इसका कार्य हो रहा है इसमें। तो जो भी इच्छुक अभ्यर्थी हैं वो ज़रूर भरें इसका फॉर्म। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में। एप्लीकेशन फ़ीस है जनरल, ओबीसी और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन वालों के लिए पाँच सौ नब्बे रुपये, फाइव हंड्रेड नाइन्टी रुपीज़। और एससी और एसटी वालों के दो सौ छत्तीस रुपये, two hundred thirty six rupees है। इस एग्जामिनेशन फ़ीस को आपको ऑनलाइन पेमेंट आप कर सकते हैं, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग के द्वारा, या फिर यदि आप ऑनलाइन पेमेंट करना चाहेंगे तो ई चालान के द्वारा आप इसको कर सकते हैं। केवल ई चालान के मोड में यह हो पाएगा ऑफलाइन में। तो इस प्रकार से आप एप्लीकेशन फ़ीस को भर सकते हैं। हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब इसमें बताते हैं आपको एज लिमिट। एज लिमिट किस दिन से कंसीडर किया जा रहा है, तो यह एक मार्च से एज लिमिट कंसीडर किया जा रहा है। एक मार्च दो हज़ार इक्कीस को फॉर्म भरने के लिए जो मिनिमम एज होना चाहिए वो होना चाहिए एक इक्कीस साल, एक मार्च 2021 को। और जो मैक्सिमम एज होना चाहिए वो होना चाहिए अट्ठाईस साल, अट्ठाईस वर्ष मैक्सिमम, और न्यूनतम है आपका इक्कीस वर्ष एक मार्च दो हज़ार इक्कीस से। और जो इसमें एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा, छूट भी दी जाएगी, जिसके लिए निर्धारित किया गया है नियमानुसार, जो सरकार के द्वारा निर्धारित किया गया है उतना छूट भी मिलेगा सभी जिनको जिनको मिलना चाहिए। दोस्तों अब आपको बताते हैं कितने पोस्ट आए हैं और उनके लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। तो पोस्ट का नाम है असिस्टेंट मैनेजर ऑपरेशन। इसमें टोटल छः पोस्ट हैं और इस, इसको भरने के लिए आपकी योग्यता होनी चाहिए, आप, आप बी किए हो मतलब बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग हो, या फिर बीटेक हो, बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी होना चाहिए आपके पास। इसकी डिग्री होना चाहिए इलेक्ट्रिकल में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन ब्रांच में, और आपके पास कम से कम साठ प्रतिशत मार्क्स से अधिक होना चाहिए। और एससी वालों कैंडिडेट्स के लिए केवल फिफ्टी परसेंट मार्क्स के अधिकतम होना चाहिए। दोस्तों अगले पोस्ट के बढ़ते हैं। तो पोस्ट का नाम है station controller cum train operator. ये दोनों हैं पोस्ट, स्टेशन कंट्रोलर भी रहेगा और ट्रेन ऑपरेटर एक ही पोस्ट का नाम है। इसमें कुल टोटल एक सौ छियासी पद हैं और इसके लिए जो योग्यता होना चाहिए भरने के लिए वो होना चाहिए कि इंजीनियरिंग किए हो, पॉलिटेक्निक, पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग किए हो और डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल हो या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच से हो या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन ब्रांच से हो, और उसमें उनका अधिक न्यूनतम जो है साठ प्रतिशत मार्क्स होना चाहिए, साठ प्रतिशत मार्क्स के ऊपर होना चाहिए नंबर, तो वो भर सकते हैं। और एससी और एसटी वालों के लिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स के ऊपर होना चाहिए। अगला पोस्ट है मेंटेनर सिविल। इसमें टोटल चौबीस पद हैं। इसमें जो योग्यता होनी चाहिए वो है क्लास टेंथ हाई स्कूल की और साथ में आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए फीटर में, और उनके पास साठ प्रतिशत से अधिक अंक होना चाहिए और साठ प्रतिशत या फिर साठ प्रतिशत से अधिक अंक होना चाहिए, उससे कम नहीं होना चाहिए। लेकिन एससी कैंडिडेट्स वालों का फिफ्टी परसेंट या फिर फिफ्टी परसेंट के ऊपर अंक होना चाहिए, तो इसके लिए भर सकते हैं इस फॉर्म को। अगला है मेंटेनर इलेक्ट्रिकल। इसमें जो टोटल पोस्ट है वो है फिफ्टी टू, बावन पोस्ट हैं इसमें। और इसकी जो योग्यता होनी चाहिए भरने की वो है कक्षा दस पास आईटीआई सर्टिफिकेट के साथ, और जो ब्रांच होना चाहिए इलेक्ट्रीशियन होना चाहिए, और जो आपका परसेंट होना चाहिए उस समय सिक्सटी परसेंट के ऊपर होना चाहिए आपका नंबर, और एससी वालों के लिए फिफ्टी परसेंट के ऊपर होना चाहिए।
और अगला पोस्ट है दोस्तों मेंटेनर एस एन टी, इसमें कुल टोटल चौबीस पद हैं। इसके लिए जो योग्यता होनी चाहिए वो होनी चाहिए क्लास कक्षा दस, क्लास टेंथ, हाई स्कूल मतलब, और उसके साथ में आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास, इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर मैकेनिक में। और जो नंबर होना चाहिए आपका वो साठ परसेंट के ऊपर होना चाहिए और एससी कैंडिडेट्स वालों के लिए पचास परसेंट के ऊपर होना चाहिए। तो आप इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें एग्ज़ाम सेंटर किस किस शहर में रहेगा, तो लखनऊ में, कानपुर में, आगरा, प्रयागराज, वाराणसी, गोरखपुर, मेरठ, झांसी, बरेली, नोएडा, गाज़ियाबाद, अलीगढ़, मुरादाबाद और मुजफ्फरनगर। इसमें से आपके नज़दीक जो भी हो आप उन्हें चुन सकते हैं। तो उस प्रकार से आप एग्ज़ाम सेंटर चुनेंगे जो आपको सबसे नज़दीक पड़ता है, जहाँ पे आप आसानी से जा सकते हो। दोस्तों आपको बताते हैं फॉर्म को कैसे भरना है। Uttar Pradesh metro rail corporation U P M R C के लिए जो लेटेस्ट रिक्रूटमेंट आया है ट्वेंटी ट्वेंटी वन का, उसके लिए आप ग्यारह मार्च से दो अप्रैल के बीच में अप्लाई करेंगे। और अप्लाई करने के पहले आप इसकी जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, एप्लीकेशन फॉर्म को भरने के पहले आप उसको पढ़ लेंगे और उसके उसमें आप चेक कर सकते हैं अपना एलिजिबिलिटी, और साथ में आप फॉर्म भरने के पहले अपना आईडी प्रूफ, एड्रेस डिटेल्स और जो सभी बेसिक डिटेल्स हैं उसको अपने पास रखेंगे। उसके बाद आप फॉर्म भरने के लिए आगे बढ़ेंगे। दोस्तों फॉर्म भरते समय आप फ़ोटो, सिग्नेचर, आईडी प्रूफ इन सभी को स्कैन कर लेंगे, इन सभी डॉक्यूमेंट्स को आप स्कैन करके रख लेंगे। उसके बाद यदि आप सभी फॉर्म भर लिए, उसके बाद जब आप सबमिट करेंगे एप्लीकेशन फॉर्म को अपने, उसके पहले आप उसका प्रीव्यू कर लेंगे, मतलब उसको अच्छे से चेक कर लेंगे सभी इन्फॉर्मेशन जो उसमें दी गई हैं, क्या आपने उसको सही भरा है सही कॉलम में। तो ये सभी इन्फॉर्मेशन चेक करने के बाद ही आप उसको सबमिट करेंगे। दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस जो भरना है वो अनिवार्य है। यदि आप अपना एप्लीकेशन फ़ीस वहाँ पर नहीं भरेंगे तो आपका फॉर्म कंप्लीट नहीं माना जाएगा। एप्लीकेशन फ़ीस जब तक आप नहीं भरेंगे तब तक नहीं होगा। आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरने के साथ साथ एप्लीकेशन फ़ीस भी अवश्य भरें। तो इस प्रकार से आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आप अपने जो फॉर्म है उसको फाइनल सबमिट करने के बाद उसका एक प्रिंट आउट लेंगे, हार्ड कॉपी। तो इस प्रकार से आपका फॉर्म भर जाएगा। दोस्तों यदि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो, अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और इसे इस वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपने नहीं किया होगा तो दोस्तों आप इसे ज़रूर करें। तो thanks for watching this video. धन्यवाद।